Hello so welcome my YouTube channel guys. अगर हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल आइकन घंटी को दबाकर उसे आल प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को देखने के लिए मिल जाए। गाइस मेरा नाम है Kanhaiya Maurya, आप लोग देख रहे हैं Kanhaiya Maurya YouTube channel. Guys मैं आज इस वीडियो में बात करेंगे fm whatsapp में status nahi dikh raha hai, किसी का भी स्टेटस नहीं दिख रहा है, आप लोग के भी fm whatsapp में किसी का भी स्टेटस नहीं दिख रहा होगा, तो आप लोग स्टेटस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे कर सकते हैं मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि सभी लोग का स्टेटस शो करेगा आपके fm whatsapp में। तो आप लोग को वीडियो को लास्ट तक देखना एंड बीच में स्किप नहीं करना है, नहीं तो आप लोग को कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को टॉपिक और चलते हैं। सिंपली गाइस आप लोग को अपने fm whatsapp को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस आप लोग को यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि मैं यहाँ पे स्टेटस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे हमारा स्टेटस शो नहीं कर रहा है, यानी किसी का भी स्टेटस नहीं दिख रहा है हमारे fm whatsapp में। तो आप लोग के भी fm whatsapp में स्टेटस नहीं दिख रहा होगा। तो आप लोग इस स्टेटस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं तो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखना एंड बीच में स्किप नहीं करना है, नहीं तो आप लोग को कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को टॉपिक और चलते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोग को एक और बात बता देता हूं, हमारे fm whatsapp में स्टेटस क्यों नहीं दिखता है किसी का, मैं आप लोग को बता देता हूं। जब भी आप लोग अपने fm whatsapp को अपडेट कर देते हैं तो आपका सेटिंग जहां से मतलब स्टेटस शो करता है वो सेटिंग बंद हो जाता है, इसीलिए आपके fm whatsapp में स्टेटस नहीं दिखता है। तो आप लोग को क्या करना है, सिंपली गाइस आप लोग को थ्री डॉट लाइन पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग के यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा एफएम मोड्स का ऑप्शन, सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग को स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। अब नीचे आने बाद गाइस आप लोग यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा होम स्क्रीन का ऑप्शन। सिंपली गाइस आप लोग को होम स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग को यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा स्टेटस का ऑप्शन। सिंपली गाइस आप लोग को स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग को यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस आप लोग को स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है।
नीचे आने बाद गाइस आप लोग के यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा म्यूट अपडेट्स और व्यू अपडेट्स और रिसेंट अपडेट। तो गाइस आप लोग को क्या करना है, सिंपली गाइस आप लोग को इसको यहाँ से ऑफ कर देना है। फिर गाइस आप लोग को यहाँ पे व्यू अपडेट को भी ऑफ कर देना है। फिर गाइस आप लोग को रिसेंट अपडेट को भी आप लोग को ऑफ कर देना है। अब ऑफ करने के बाद गाइस आप लोग को इस तरह से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद गाइस मैं यहाँ से अपने स्टेटस पे क्लिक करता हूँ। अब गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मैं स्टेटस पे क्लिक किया यहाँ पे स्टेटस हमारा दिखने लगा है। तो गाइस मैं आप लोग को बता देता हूँ, क्योंकि हमारे स्टेटस अभी एक ही बंदा लगाया है, इसीलिए हमारे पास एक ही स्टेटस यहाँ पे दिख रहा है। अगर आपके पास आपके जो भी फ्रेंड होंगे, अगर आपके fm whatsapp में मतलब वो सभी लोग स्टेटस लगाए होंगे, जैसे दो चार पांच लोग अगर स्टेटस लगाए होंगे तो सभी का स्टेटस इस तरह से दिखने लगेगा। तो आप लोग को उस सेटिंग को इनेबल कर लेना, जो मैं अभी आप लोग को सेटिंग को बताया हूँ इनेबल करने के बाद। तो गाइस आप लोग आप लोग को मैं सामने दिखाया, देख सकते हैं हमारे स्टेटस पे जैसे मैं क्लिक किया यहाँ पे हमारा स्टेटस दिख रहा है। तो गाइस आप लोग भी इस तरह से fm whatsapp में status nahi dikh raha hai तो आप लोग भी इस तरह से स्टेटस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं इस तरह से। तो गाइस अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक, और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन घंटी को जरूर दबा देना। और गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।